Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? bedmi puri तो आपने कई बार सुनी होगी, पर आज हम बनाएँगे बिल्कुल नए तरीके से और बहुत ही स्वादिष्ट bedmi puri। साथ में बनाएँगे चटपटी स्पाइसी सब्जी बिना टमाटर के। और गेहूँ का आटा ले रहे हैं यहाँ पे, मैदा यूज नहीं करेंगे बिल्कुल भी। 300 ग्राम गेहूँ का आटा लिया है, 70 ग्राम उसमें हमने सूजी डाल दी है, 50 ग्राम बेसन डाल देंगे। इन तीनों चीज़ों का जो कॉम्बिनेशन होगा उससे आपकी कचौड़ी का स्वाद जो है, जो bedmi puri का स्वाद है वो बहुत बढ़िया आएगा, जैसे कि मार्केट में मिलती हैं वैसी। फिर इसमें एक छोटी चम्मच हम अजवाइन डालेंगे, एक छोटी चम्मच नमक डालेंगे, एक छोटी चम्मच हल्दी डालेंगे और एक छोटी चम्मच डाल देंगे जीरा। इस सबसे जो कचौड़ी का बेस तैयार होगा, ऊपर की परत तैयार होगी, वो बहुत ही स्वादिष्ट तैयार होगी। अब इसमें डालेंगे चार टेबल स्पून ऑयल। ऑयल, घी, रिफाइंड आप जो भी यूज कर रहे हैं उसकी मात्रा परफेक्ट होनी चाहिए, मोइन आपका बिल्कुल परफेक्ट होना चाहिए, तभी आपकी bedmi puri जो है वो बिल्कुल क्रिस्पी और खस्ता तैयार होंगी, जैसी कि आप मार्केट में खाते हैं। तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ कि bedmi puri और सब्जी कहाँ की रेसिपी है, किस प्रांत से, किस प्रदेश से ये बिलोंग करती है, ज़रूर बताएँ। तो इस तरीके का आपका मोइन होना चाहिए, लड्डू अच्छे से बने और फिंगर मारने पे फूटे। तो मोइन परफेक्ट हो चुका है। अब हमें यहाँ पे टाइट डो लगाना है, ना सॉफ्ट लगाना है ना मीडियम सॉफ्ट लगाना है। यहाँ पे बहुत अच्छे से टाइट डो हमने लगाना है। कभी भी कोई भी चीज़ खस्ता तैयार करते हैं तो उसमें पानी की मात्रा जितनी कम होती है वो उतनी ही खस्ता और उतने ही दिनों तक उसको स्टोर आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे कम पानी लेंगे, थोड़ा-थोड़ा पानी लेंगे और अच्छे से हाथों को टाइट, आटे को अच्छे से मैश करते हुए हम गूँथेंगे यहाँ पे। तो फ्रेंड्स, अगर चैनल पे पहली बार आए हैं और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो रिक्वेस्ट है आपसे, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ऑन कर लें ताकि नोटिफिकेशंस आपको मिले और आप वीडियोस देख पाएँ। मेरे चैनल पे एक नई रेसिपी डेली आती है, कोशिश करती हूँ कि रेसिपी अच्छी हो और कुछ उसमें जो भी आप यूज कर रहे हैं वो सब घर में अवेलेबल हो। अगर कुछ चीज़ें नहीं हैं तो उनके बिना भी आप रेसिपी को पूरा बना पाएँ और इन्जॉय कर पाएँ। तो हमारा आटा जो है वो अब हमें अच्छे से मसल लेना है, सात से आठ मिनट तक इसे इस तरीके से सॉफ्ट कर लेना है। तो आटे में आप देख सकते हैं खूब टाइट आटा हमने लगाया है, बिल्कुल जैसा पूरी का लगता है उस तरीके से। bedmi puri बोलते हैं पर इसके अंदर स्टफिंग होती है। तो स्टफिंग को तैयार करने के लिए आपको बेसिक मसाले चाहिए होंगे जो मार्केट में, जो बाज़ार में लोग यूज करते हैं वो। तो यहाँ पे जीरा सबसे ज़रूरी है, अजवाइन भी डालेंगे। तो एक छोटी चम्मच जीरा, आधा छोटी चम्मच अजवाइन डाल देंगे और इसको लो फ्लेम पे अच्छे से चटकने देंगे। जितनी लो फ्लेम पे आप जीरे और अजवाइन को चटकने देंगे उतनी ही बढ़िया सी खुशबू आएगी। जब ये इस तरीके से काला हो जाएगा फिर इसमें हम डालेंगे हींग, एक छोटी चम्मच। हींग जो है bedmi puri की जान होती है, सबसे ज़्यादा जो है वो हींग, जीरा और अजवाइन ही यूज किए जाते हैं। तो इस मसाले को अच्छे से हमने आप देख सकते हैं भून लिया है और हींग को सबसे बाद में डालना है। फिर हींग को भी आपको अच्छे से भून लेना है, वाइट हींग ना रहे, ये हल्की सी गोल्डन हो जाए, ब्राउन हो जाए। और जीरा तो आप देख सकते हैं इस तरीके से काला कर लिया है। अब इसमें हम डालेंगे चार छोटी चम्मच बेसन। छोटी चम्मच मतलब टीस्पून मेरे पास है, जैसे मसाले डालते हैं वो। बड़ी डाल रहे हैं तो दो चम्मच आप डाल सकते हैं।
और फिर इस बेसन को बिल्कुल लो फ्लेम पे आपको भूनना है। बेसन कच्चा नहीं रहना चाहिए, वरना आपकी सब्ज़ी की जो ग्रेवी होगी वो बहुत ज़्यादा गाढ़ी और टेस्टी भी नहीं बनेगी। तो अब यहाँ पे बेसन भुनेगा कैसे? जैसे लड्डू बनाते हैं या फिर बेसन का हलवा बनाने के समय आती है, वैसी खुशबू आने लगे, तब इसमें आप हल्दी डाल दें, लाल मिर्च पाउडर डालें। मैं यहाँ एक छोटी चम्मच हल्दी डाल रही हूँ, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और पाँच से छः हरी मिर्च बारीक कटी हुई मैंने डाल दी है इसमें। और इन सबको अच्छे से भून लेंगे। फ्लेम को मैंने अभी भी लो रखा हुआ है, लो फ्लेम पे अच्छे से ये मसाले हम भूनेंगे। तो इसी तरीके से बिल्कुल bedmi puri की जो सब्ज़ी है वो बनाई जाती है। और अब इसमें हम डालेंगे पानी। तो पानी जो है अपने हिसाब से डालें, बाकी bedmi puri की सब्ज़ी जो होती है वो पतली ग्रेवी की होती है। और अब देख सकते हैं सारे मसाले हमारे अच्छे से मिक्स हो गए हैं। पानी इसमें मैं डाल दूँगी, लगभग दो गिलास पानी ऐड करूँगी। पानी ऐड करते वक्त चलाते जाए, थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करें, बेसन डाल रखा है इसलिए। और हमारी ग्रेवी जो है तैयार हो चुकी है। अब यहाँ पे हम टमाटर यूज नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे हम यूज करेंगे नींबू। तो यहाँ पे ये एक नींबू देख सकते हैं आप, इसका जूस मैं निकाल के इसमें डाल दूँगी। इससे सब्जी बहुत ही स्पाइसी और खट्टी तैयार होगी। मिर्ची खूब डाल दी हमने और अब नींबू डाल देंगे। और अब हम क्या करेंगे, इसमें आलू फोड़ के डालेंगे। तो मैं यहाँ लगभग चार मीडियम साइज़ के आलू उबाल के फोड़ के इसमें डाल दूँगी। तो उबले हुए आलू से ही bedmi puri की सब्ज़ी बनाई जाती है, बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। इसमें और कोई मसाले नहीं डाले जाते हैं। अगर डालना चाहें तो आप थोड़ा सा गरम मसाला इसमें ऐड कर सकते हैं। तो अब ये अच्छे से मिक्स हो चुकी है और आप देख सकते हैं इसमें ग्रेवी जो है थोड़ी कम लग रही है, क्योंकि ये बॉईल होगी तो बेसन है इसमें तो और भी ज़्यादा ये गाढ़ी हो जाएगी। तो इसमें थोड़ा सा पानी मैं अभी और डाल दूँगी और फिर इसको हम बिल्कुल लो फ्लेम पे अच्छे से कुक होने देंगे। कवर कर देंगे इसको, पानी मैंने ऐड कर दिया है। तो कवर करके इसे हमें लगभग 10 मिनट बिल्कुल लो फ्लेम पे, जितने लो फ्लेम पे इसे अच्छे से कुक करेंगे उतनी बढ़िया आपकी सब्ज़ी तैयार होगी। और अब यहाँ पैन ले रही हूँ एक, मैं इस पैन में लूँगी दो चम्मच घी। और ये देख सकते हैं आप, उड़द की दाल है जिसको रात भर के लिए भिगो दिया था, पानी निकाल दिया है इसका। और अब इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच हींग, एक छोटी चम्मच जीरा और एक छोटी चम्मच डालेंगे अजवाइन। तो जीरा, अजवाइन और हींग का कॉम्बिनेशन ही आपकी bedmi puri और सब्जी को परफेक्ट टेस्ट देगा। तो अब यहाँ पे दो छोटी हरी मिर्च मैंने बारीक कट करके डाल दी हैं। और अब इसमें डालेंगे हम गरम मसाला, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच हल्दी, एक छोटी चम्मच डालेंगे। और इस सबको अच्छे से बिल्कुल लो फ्लेम पे मसालों को भूनेंगे। मसालों का भुनना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है यहाँ पे। मसालों को अगर आप हाई फ्लेम पे भूनते हैं तो जल जाते हैं, तो बिल्कुल लो फ्लेम पे अच्छे से मसालों की खुशबू आती है और लो फ्लेम पे इन्हें हमें भून लेना है। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे दाल। तो अभी दाल को मैंने ना पीसा है ना कूटा है, ऐसे ही साबुत दाल मैंने जैसी भिगोई थी पानी निकाल के धो के अच्छे से इसमें डाल दी है।
इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, फिर इसमें डाल देंगे नमक टेस्ट के हिसाब से और फिर डाल देंगे आमचूर पाउडर। जब बेडमी पूरी बनाई जाती है तो उसमें खटास बहुत ज़रूरी होती है, उसके अंदर स्टफिंग होती है वो स्पाइसी और खट्टी होती है, जिससे उसका टेस्ट जो है बिल्कुल और कचौड़ियों से अलग आता है। तो इस तरीके से इसे हम अच्छे से मिक्स करके इसे हम कवर करके लो फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए कुक करेंगे ताकि हमारी दाल जो है पक जाए, कच्ची ना रहे। और आप देख सकते हैं दाल हमारी पक चुकी है। थोड़ी सी दाल उठा के अपने हाथ में मैश करके देख लें, अगर ये अच्छे से फूट जाती है तो इसका मतलब है कि आपकी दाल अच्छे से पक चुकी है। और अब इसे हम ठंडा करेंगे और ठंडा करने के बाद मिक्सी में इसे हम पीसेंगे। बहुत ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है, बस दो तीन बार रुक रुक के आपको मिक्सी चलानी है और दरदरा इस तरीके से पीस लेना है। और लगभग दस मिनट हो चुके हैं, हमारी सब्ज़ी जो है लो फ्लेम पे बहुत अच्छे से तैयार हो चुकी है। बहुत बढ़िया हमारी bedmi puri के लिए सब्ज़ी तैयार है। बहुत स्पाइसी, बहुत ही चटपटी और खट्टी, बहुत बढ़िया कॉम्बिनेशन है ये। और हमारा आटा लगभग बीस मिनट हो चुके हैं हमें आटे को रखे हुए और हमारा जो आटा है वो अच्छे से सेट हो चुका है। अब हमें यहाँ बेलने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इस तरीके से लोई लेनी है और कटोरी की शेप दे देनी है इसको, जैसे आप पराठा बनाते हो या फिर कोई और कचौड़ी बनाते हो उस तरीके से। फिर इसमें बहुत ज़्यादा फिलिंग नहीं भरनी है, जितनी फिलिंग आराम से आ जाए उतनी फिलिंग भर दें। लगभग एक चम्मच एक कचौड़ी में फिलिंग आ गई है। अब इसको इस तरीके से बंद कर देना है, इस तरह से, और प्रेस कर देना है। इसी तरीके से सारी की सारी लोइयाँ तैयार कर लेनी है आपको। फिर इसे आपको आटे से नहीं बेलना है, सूखे आटे से नहीं बेलना है। यहाँ पे आपको ऑयल यूज करना है या घी यूज करना है, इससे आपको बेलना है। तो बेलते वक्त ध्यान रखना है आपको कि आपकी जो ये bedmi puri है, ये है तो पूरी, पर इसके अंदर फिलिंग है, तो ये पूरी मिक्स कचौड़ी है, तो इसलिए इसको आपको पूरी से थोड़ा सा मोटा रखना है और बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है, पतला भी नहीं। आप देख सकते हैं इस साइज़ का, इसी थिकनेस का आपको इसको बेलना है इस तरीके से। तो सारी की सारी bedmi puri मैं यहाँ पे बेल लूँगी। बहुत ही स्वादिष्ट बनती हैं और बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाती हैं। और इसका स्वाद जो है, अगर आप मसालों का कॉम्बिनेशन सही रखते हैं तो बहुत बढ़िया आता है। फ्राई करने के लिए ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेना है कि इसमें डालते ही आपकी पूरी जब आप डालें तेल में तो इसमें बुलबुले उठने लगे और फिर इस तरीके से प्रेस करते हुए इसके ऊपर ऑयल स्प्रेड करते हुए आप अच्छे से इन्हें फ्राई कर लें। बहुत ही बढ़िया फूली फूली bedmi puri आपकी तैयार हो जाएंगी और बहुत ही टेस्टी बनती है ये। तो इसी तरीके से सारी की सारी bedmi puri मैं तैयार कर लूँगी। तो अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, मुझे सपोर्ट करें। तो इस तरीके से आप अच्छे से पूरियाँ बना के तैयार करें। इस फिलिंग को बना के आप दो तीन चार दिन के लिए फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया, आप कभी भी तैयार कर सकते हैं। और अब हमारी सारी की सारी bedmi puri तैयार है। आप देख सकते हैं फूली फूली और क्रिस्पी इतनी ज़्यादा बनी है, ये बहुत क्रिस्पी बनी है। हाथ में छूते ही आप देखेंगे बहुत ही क्रिस्पी है ये। तो देख सकते हैं बहुत बढ़िया क्रिस्पी, इसकी फिलिंग जो है वो बहुत ही स्पाइसी, बहुत ही टेस्टी है। तो इस टेस्टी प्लेट के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे, बाय।